आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे we couldn't complete your request due to temporary error to accessing backward servicing. ये वाली प्रॉब्लम बहुत से लोगों के भी आ रही है। Aadhaar को जब भी हम Aadhaar का स्टेटस चेक करते हैं तो ये वाली प्रॉब्लम हमारे सामने आती है। कैसे हमें इसको ठीक करना है, फिक्स करना है, यही मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। यहाँ पे दिक्कत कहाँ है, सीधे तौर पर हम समझते हैं, कोई ज़्यादा टाइम पास नहीं करेंगे। यहाँ पे आपको अपना इनरोलमेंट आईडी डालना होता है, मतलब जब आपने करेक्शन या फिर जो चेंजेस किए हैं उसका आपको ऊपर की तरफ ही जो आपको प्रिंट मिलती है उसके ऊपर आपको नंबर मिलती है चौदह डिजिट का। तो आप वहाँ पे जो है अपडेट रिक्वेस्ट नंबर करके कुछ आता है तो उसको आपको यहाँ पे डालना होता है। जैसे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि जब भी हम हमारा एनरोलमेंट नंबर डालते हैं तो वो चौदह डिजिट का आपको एनरोलमेंट नंबर डालनी है। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है वो ध्यान से देखिए क्या, तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ईयर लगाना होता है। सबसे पहले आप क्या कीजिए कि आप अपने चौदह डिजिट का इनरोलमेंट नंबर डालिए, उसके आगे आपको डेट देखने को मिल जाती है। अब आपको क्या करना है, जो डेट लिखी है उसका ईयर यानी कि 2000 कितना है, 2000 यहाँ पे आप दीजिए, मतलब 2013, 14, 16, 17, 18, 22, 24 जो भी है 2024 उसको डाल दीजिए। उसके बाद आपका महीना, ठीक है, जो भी मंथ होगा वो आपको यहाँ पे डालनी है। उसके बाद आपको डेट डालनी है, तो वो सब कुछ सही तरीके से डालना है। और उसके बाद टाइम आपको जिस तरीके से आपके पेज पर है वही आपको यहाँ पे डालना है। बस यहाँ पे आपको डेट डालते समय यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है कि सबसे पहले तो डेट और टाइम आपको डालना होता है। और जब भी आप डेट और टाइम डालेंगे, डेट के अंदर आपको सबसे पहले ईयर लेना है, उसके बाद मंथ लेना है और उसके बाद डे लेना है, ठीक है। तो वो इस तरीके से आप डालेंगे, वो लेटर्स आपको होने चाहिए। और उसके बाद आपका जो लास्ट वाला होता है वो आपको एज ए टाइम वो सही तरीके से डालना है, बाकी आपका यहाँ पे हो जाएगा।